प्रोफिट एंड लॉस का कोश्चन नमस सोलो देखते हैं कोश्चन नमस सोलो में क्या पूछा जा रहा है इसके बारे में समझते हैं तो सबसे फिर से एक बार वेलकम करते हैं डिज्डिस क्लास में और इस वीडियो के साथ जरूर बने देहें अंतीम तक ताकि इस कोश्चन को अच्छी तरह से समझ सकते हैं लिखा हो एक नारियल बेपारिक हो यह ग्यात है कि 2750 नारियल का करे मुल 2500 नारियल के बिकरे मुल के बराबर है तो उसका परतिसत लाब यहानी ग्यात करें यह भी कोश्चन हमारा भाव से बेचा या भाव से खरीदा जा रहा है तो जब कभी भाव से बेचा या भाव से खरीदा जाता है तो आप जानते हैं कि हमेशा जो प्रॉफिट या लोस होता है SP पर डिपेंट करता है तो यहाँ भी हमें SP पर ही निकालेंगे तो चलिए स्टार्ट करते के SP पर कैसे निकाला जाता है तो 2750, 525 सोनारियल के बिक्रे मूल के बराबर होता है यानि कि यहाँ पर जो है अड़ाय सोनारियल का प्रॉफिट हो रहा है तो अढ़ाय सोनारियल का profit हो रहा है तो इसको चलिए देखते हैं कि कैसे इसको निकालते हैं, तो percent profit बरावर, percent profit बरावर, अढ़ाय सोनारियल है, यानि कि 250, अढ़ाय सोनारियल है, और इसमें जब profit हो रहा है कि इतने अढ़ाय सोनारियल का, तो हम जानते हैं कि यहाँ SP पर है तो SP है कितना? पचीस सो, यहाँ पर लिखेंगे पचीस सो, अब इसको जब simplify करेंगे, यानि कि into 100, तो इसको जब simplify करते हैं, तो देखेंगा, दो जिरो, दो जिरो यहाँ से cancel हो गया, अब पचीस से कम पचीस, और एक जिरो का एक जिरो, यानि कि हम कर सकते हैं, यहाँ पर जो हमें profit हो रहा है, 10% का profit हो रहा है, जो हमारा सही अंसर, Ops number हमें 10, Sorry, Ops number B दिया है, जो 10% gain, gain मतलब होता है profit.